सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
पत्नी का धर्म है पति की सेवा करना, पति का सम्मान करना, और पति का धर्म है कि पत्नी का आदर करना, पत्नी की इज्जत करना। आज के जमाने में ना जरा जरा सी बातों में पति पत्नी में लड़ाई हो जाती है। एक बूढ़ी माँ हमसे बोली, महाराज हमारे पति से हमें तलाक दिला दो। हमने कहा मैया कितने साल की हो? बोले साठ साल की है। हमने कहा बुढ़ापे में अब यही बचा है, अब बुढ़ापे में तलाक लेके क्या दूसरा बूढ़ा ढूंढोगी? अब सांप नि, हाथी निकल गया पूंछ पूंछ बची है, हाथी निकल गया, कहावत सुनी है वाली, हाथी निकल गया पूंछ बची है। सारी जिंदगी जिस आदमी के साथ गुजार दी, अब बुढ़ापे में काहे माथे पे कलंक लेती हो? जब इतनी गुजार दी थोड़ी सी और गुजार लो। भगवान के यहाँ जाने आई हो तो वहाँ लोक परलोक सवार लो, अब कहाँ उलझी पड़ी हो झगड़े लड़ाई में। रो धो के जितनी गुजार दी गुजार दी, इतनी और गुजार लो, भगवान के बन के रह लो ना। हम पत्नी पति के साथ रहे, तुम्हारा पति दुष्ट है तो कोई बात नहीं। अब आप कहें महाराज जी हमारा पति बड़ा दुष्ट है, ये तुम्हारे कर्म दंड है। तुम्हारा पति दुष्ट क्यों है? क्योंकि तुमने कोई पाप किया होगा, तो पाप का दंड ऐसा दुष्ट पति मिला है, अब भोगना पड़ेगा। पितामह भीष्म को बाणों की सैया क्यों मिल गई? क्यों मिल गई? क्योंकि उन्हें पाप किया था, तो पापों का दंड तो पितामह को भी मिलेगा, बचेगा तो कोई नहीं। जब पितामह नहीं बचे तो ऐरे गहरे नत्थु खैरे क्या बचेंगे? पितामह भीष्म को बाणों की सैया इसलिए मिली कि उन्होंने एक सांप को कांटों के ढेर में फेंक दिया था, उसे बहुत दर्द हुआ, तड़प तड़प के मरा, तो इन्हें भी बाणों की सैया पर। तो आपका पति खराब है इसलिए कि कभी आपने पाप किया होगा तो वो पाप ही पति बन के प्रकट हो गए। आपका बेटा बहुत बुरा है तो आपके पाप ही पुत्र बन के प्रकट हो गए। आपका ससुर बुरा है, आपके पाप ससुर बन के आ गए। किसी का बेटा बहुत अच्छा है तो तुम्हारे पुण्य ही तुम्हारे पुत्र बन के आ गए। पति बहुत अच्छा है, तुम्हारे पुण्य ही तुम्हारे पति बन के आ गए। तो जो जैसा करेगा, जो जस करही सो तस फल चाखा, जो जैसा करेगा पेड़ बोए बबूल का, तो आम कहां से जो बोई हो मैया काटो।
अच्छा किया था पिछले जन्म, और ये हिसाब किताब हमारा। अब कोई कहे महाराज जी मैं नहीं मानता कि पिछला जन्म होता है अगला जन्म होता है, तो मत मानो, चूल्हे में जाओ। तुम्हारे ना मानने से क्या सच्चाई तुम बदल लोगे? कोई कहे कि मैं नहीं मानता कि सूर्य होता है, उल्लू कहते हैं सूर्य तो होते ही नहीं है, तो क्या उल्लू के ना मानने से सूर्य नहीं होता? भाई उल्लू को नजर नहीं आता, उसकी आंखों की प्रॉब्लम है। उसी प्रकार अगला पिछला जन्म होता है, कर्मों का हिसाब हो। चलो आज मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, यदि आप उत्तर दोगे तो मैं फिर आपके हिसाब से सारी बातें मान लूंगा। मेरा एक उत्तर दो। जो साइंस के स्टूडेंट हैं खासकर वो जो ये कहते हैं कि जन्म और मृत्यु होती ही नहीं, अर्थात ना चौरासी के चक्कर में हम कहते हैं कि पाप जैसा करोगे वैसे योनियों में जाओगे। कुछ लोग कहते नहीं जी मनुष्य तो मनुष्य ही बनेगा। सुनो मेरा प्रश्न का उत्तर दो, यदि कर्म दंड नहीं है, पुनर्जन्म नहीं है, तो ये बताओ कि जब बच्चा जन्म लेता है तो कोई गरीब के घर कोई अमीर के घर क्यों जन्म लेता? सब बड़े आदमियों के घर जन्म ले। एक बच्चा फुटपाथ पर पैदा होता है तो वो पैदा होते ही गरीब हो गया कि नहीं? बोलो हाँ या ना। और एक बड़े आदमी के घर पैदा हुआ, सोने की चम्मच में दूध पीता है, तो पैदा होते ही बड़ा आदमी हो गया कि नहीं? तो बताओ बच्चे ने कौन सा पुण्य कर लिया कि बड़ा आदमी हो गया, और उसने कौन सा पाप कर लिया कि गरीब हो गया? ये पिछला हिसाब था, इसलिए एक गरीब के घर एक अमीर के घर। यदि आपने अच्छे पुण्य किए हैं तो आप सदा सुखी रहेंगे, आप छप्पन भोग खाएंगे। और यदि आपने पाप किए हैं तो रोटियां मिलेंगी, पर दो रोटियों के लिए भी स्ट्रगल बड़ा करना पड़ेगा। आज लोगों का पेट देखो, भूखा कोई नहीं मर रहा है, लेकिन उस पेट भरने के लिए कई लोगों को बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है, तब वो पेट भरता। और कई लोगों को कुछ नहीं करना फिर भी छप्पन भोग खा रहे हैं। तो तुमने पुण्य किया था तो आज छप्पन भोग मिल रहे हैं, और अब तुम पाप करके आए हो तो दो रोटी भी नसीब नहीं है। पर अब अच्छा कर्म कर ले भाई तो अगला जन्म अच्छा हो जाएगा, क्योंकि जो बोया है वही मिलना। क्यों मैया, सही है?
नहीं तो सब अमीरों के घर जन्म लेते। यहां तक कि शरीर भी कोई गोरा होता है, कोई सांवला होता है, ये भी तुम्हारे पुण्यों से ही शरीर बना है। कोई बहुत सुंदर होता है, उसने बहुत पुण्य किए होंगे तब ईश्वर ने उसे सुंदरता प्रदान की है। कई लोगों ने पुण्य नहीं किए तो जैसे सब हैं वैसे ही हो। जो विशेष व्यक्ति होता ना, सुंदर दिखता है, स्त्री सुंदर, पुरुष सुंदर, सुंदरता भी पुण्य से मिलती है। तुम मेकअप कितना भी कर लो, तुम्हारे मेकअप करने से तुम सुंदर नहीं हो जाओगी। सुंदरता तो नेचुरल ईश्वर देता है, वो पुण्य से मिलती है। जितना पुण्य, तुम्हारा बेटा बहुत अच्छा है तुमने पुण्य किया, तुम्हारी पत्नी बहुत अच्छी है तुमने पुण्य किया, तुम्हारे पास सब कुछ अच्छा है तुमने बहुत पुण्य किया है, और तुम्हारे जीवन में अच्छा नहीं है मतलब तुमने, तुम्हारे वो पुण्य कम है, कम है तो तुम्हें कम मिला है, कम मिला है। कई लोगों को रहने के लिए झोपड़ी मिलती है, तुम्हारे पुण्य हैं पर कम है, इसलिए झोपड़ी से तुम्हें काम चलाना पड़ेगा। और अब करो, अब तुम खुले हाथ है तुम्हारी, ईश्वर ने खोल रखे, अब करो पुण्य, अब करो तो अगला अच्छा होगा। और आप लोग जितने पुण्य भोग रहे हो, आप लोग बड़े आनंद से लग्जरी जिंदगी जी रहे हो, तो आप ये ना सोचना कि हमारे पुण्य पुण्य तो हैं आपके, लेकिन पुण्य भोग लोगे, अब करोगे नहीं तो आगे क्या पाओगे। इसलिए कल का किया आज मिल रहा है, अब करोगे तो आगे मिलेगा। इसलिए, और यदि इस जन्म और मृत्यु से बचना है तो एक उपाय और, ये उपाय फिर सुनो। यदि हमने पुण्य किया तो हमें पुण्यों का फल भोगने फिर आना पड़ेगा, पाप किया तो पाप भोगने फिर आना पड़ेगा। मतलब गुण दोष दृश्य दोषा, सब बंधन का कारण तो पुण्य भी है और बंधन का कारण तो पाप भी है। इससे बचना है तो एक उपाय है। अब भगवान कैसे मिलेंगे वो सुनाता हूं। आप जो भी पुण्य किया करो तुरंत भगवान के चरणों में उस पुण्य को समर्पित कर दिया करो। हे नाथ, मैंने जो भी पुण्य किया है, मेरे से जो भी अपराध हो गया, जो भी पाप पुण्य मैंने आज किया, रात को सोने के पहले पूरा हिसाब भगवान को दिया करो। रात को सोने के पहले दो मिनट अपने भगवान के पास जाया करो, हाथ मुंह कुल्ला करके साफ शुद्ध होके, हैं, और भगवान से ना कहा करो, हे नाथ आज हमसे बड़ा पाप हो गया, आज गलती हो गई, आज अपराध हो गया, आज हमने पुण्य भी किया, आज जो पुण्य किया, हे नाथ आज जो भी किया हमने, आज हम अपने आप को सहित आज हम आपके चरणों में समर्पित करते हैं। श्रीमन नारायण, हमारे पाप पुण्य सब आपके चरणों में हम समर्पित कर रहे हैं और ये दास अनिरुद्ध अपने आप को भी आपके चरणों में समर्पित कर रहा है। नाथ स्वीकार करो, स्वीकार करो। ये कह के सो जाओ। इससे क्या होगा कि फिर ना तुम्हारा पाप रहा ना तुम्हारा पुण्य रहा, ना तुम्हारा, ना तुम पापी हो ना पुण्यात्मा हो। अब भगवान को जब सौंप दिया तो फिर भगवान देखेंगे कि आपको कब किस चीज़ की ज़रूरत है, फिर बिना मांगे भगवान आपको वो चीज़ें देते रहेंगे और आपको कहने की ज़रूरत नहीं है, और फिर आपका मोक्ष भी हो जाएगा। यदि नहीं सौंपेंगे तो पुण्य, आपने यज्ञ किया, माना कि आपने चार छह यज्ञ किए, तो यज्ञ का फल होता है पुण्य, तो पुण्य भोगने फिर आना पड़ेगा। और आए हो और तब कोई गलती हो गई, तब पाप हो गया, फिर फिर पाप भोगने आओ, तो ये जन्म मृत्यु चलता रहेगा गोल गोल। इसलिए सारे पुण्य भगवान को सौंपते चलो, पाप भी सब, हे नाथ गलती हो गई अब नहीं करेंगे, अपराध हो गया, उठक बिठक लगा लो भगवान के आगे और सौंप दो। आज का पुण्य आज, कल का कल, परसों का, रोज का रोज सौंपो। अभी तक का नहीं सौंपा तो कह दो, हे नाथ अभी दो हज़ार बाईस चल रहा है, अभी तक हमने जितने भी पाप पुण्य किए ये दास अपने आप को समर्पित कर रहा है, अब हमसे कोई अपराध ना हो, पुराने भी समर्पित करो और फिर आप आगे से हिसाब किताब बिल्कुल क्लीन रखो। ठीक है मेरी माँ, समझ में आ रही है बात? ये जन्म मृत्यु से बचना है तब के उपाय हैं। यदि स्वर्ग का राजा वाजा आपको बनना हो, स्वर्ग जाना हो, तो फिर पुण्य आप कर ही रहे हैं, वो स्वर्ग ही पहुंचाएंगे आपको। पर स्वर्ग जाना नहीं चाहिए, स्वर्ग तो बहुत अच्छी जगह नहीं है, है ना। भगवान के धाम, स्वर्ग मतलब इंद्र का धाम स्वर्ग कहलाता है, और भगवान के धाम को गोलोक धाम कहते हैं, बैकुंठ कहते हैं, साकेत धाम कहते हैं। वहां जाने का आनंद है। हुँ? समझो।